अब यहां पर पहुंच गे और रुके वए ते होटेल नेस्ट में यह अपूट नेस्ट बियाइटी चौक में पड़ता है और गाइस कल यहां पर पहुंचते ही बारीस हलका हलका बुंदावंदी स्टाट हो गया पूरा जो फीलिंग्स ताना पूरा केरला टाइब कर लगा म अभी तो हमने जो होटेल में रह रहे थे हुहां से चेक आउट कर रहे हैं मैं थोड़ा आपको होटेल का टूर करवा देता हूं यह देखिए यह रहा होटेल हमको 15 रुपे पड़ा अभी हम लोग जा रहे हैं सबसे पहले तो हमने एक टेक्सी हायर किया है आज काजी रंग उसके बार जाएंगे चाय वगान है वह देखने के लिए तो आप वीडियो में पने रहे हैं संहलोक यहां पर रुखे हैं एक जगह भाया रला के रुके हम जगह का नाम है दीपर वील बोलते हैं यह देखिए वह बोल रहे हैं यहां पर बहुत मात्रा में मचली पकड़ते तो देखिए नजारा देखिए या बहुत ही खुपसूरत है और उपर से थोड़ा थोड़ा बुंदा बांदी वारिस भी हो रहा है पूरा स्काय देखिए बहुत ही अच्छा भ्यू है अभी यहां पर ड्रोन उड़ाने का प्लान हो रहा था लेकिए नहीं साक भाईया मना कि क्योंकि चायवगान में ड्रोन उड़ाना है तो गाइस ऐसा कुछ है गाइस सो चलते हैं गाइस देखिए यह रहा गोहार्टी उनिवसिटी राइड साइड में रहा और आगे जा रहे हैं हम आज का मौसम जो दिख रहे ना बस बारिस नहों यार नहीं तो सारा प्लान का प मिल जाता है गाइस देखिए वहां पे तिरुपती टेंपल है यहां का गोहार्टी का बहुत सारा पहाड है गाइस चारो तरफ दिल स्टेशन से भरा हो आए लेकिन जागा है आप यहां पे घुमोगे तो फूरा महीना कम पड़ जाएगा तो हम लोग यहां पे रुख गए है एक होटेल दिका हमें राजिस्थानी भोजनाय लव बोलके तो गाइस अभी चलते हैं अंदर क्या सब कुछ यहां पे अबेलेवे लव देखेंगे और कुछ खा लेते हैं गाइस बहुत भूग लगा रास्ते में कुछ ऐसा खुला नह नास्ता नास्ते में हमको मिला यहां पे रूटी और नान है नान क्या क्या बोलते हैं मुझे पता नहीं एक चना टाइप का है कुछ मैं आपको दिखा देता हूं यह देखे गाइस यह हो गया रूटी और भाईया इसे क्या बोलते हैं तड़का तड़का तो गाइस रूट तिस पहलें फचे हकाइ functioning लगें रहरा है कूछ असाम थासम स्ब्सक्राइब लग रहाइब कुछ है यह ओक के आध करी यह प्लेवर देतों मार्लालियो वह श्यार का रहका है कि अब भी हमने खाना खा लिया है और बारिस तो पूरा रुखने का नाम नहीं लिये रहा है पिर भी हमारे पास केप है कोई प्रोबलम नहीं तो चलते हैं हमारे मंजिल के तरफ तो आप विटो बने रही है और गाइस देखिए यहां पर भ्यू देखिए बुरा सारे पैसे भ्यू किया है मस्त गाइस देखिए वहाँ पर चावगान है स्टार्ट होई है особенно हमलोग जो आना एक पांच गया है का जो बॉर्डर है जहांसे काई रंगा श्टाOR होता तो पहुंच गयां अभी जे यहां जो बह्या थे जो ड्रैव़ भया हो बोल रही थे कि यहां से आपको मिल जाया चाई का वागान देखने के लिए और गाइस मुझे ना यहाँ पर आके एक इंट्रेस्टिंग चीज दिखा सो मैं आपको वो भी दिखा देता हूँ यह देखे गाइस किंग कॉंग हाथ में हेलिकोप्टर फकड़ा है बहुत डेंजर लग रहा है न और गाइस देखे उस साइड उस साइड एक पहाड है जो के पूरा कोहरा में छुप गया है पूरा और देखे क्या वियू है यार सारे पेजन इस वियू के है मस दिख रहा है पूरा मुझे लग रहा है यह जो है यह एक होटेल होगा यहां पी लिख्या हुआ है खोलंग खोलंग बोल की लिखा हुआ है और और आग आई स्चाय का वागान गाड़ी जैसे आ रहा है ना मुझे डर लग रहा है यार सो गाई चलते हैं आगे आगे तो और रही इंटरस्टिंग चीज होगा आपको दिखाऊंगा हमें तो चलते हैं गाई दोस्तों इस वीडियो में सायद आपको रास्ते का सौट कुछ जादा ही दिखाई दे क्या करूँ यार मलबूर हूंपुरा बहुत ही सुंदर नजारा है और मैं यहां आके अगर यह सब आपको ना दिखाऊं तो यहां आने यहां ना आने का कोई मतलब ही नहीं बनेगा देखिए तो दोस्तों देखिए चाय का बगान स्टार्ट हो गया है पुरा जिधर भी नजर जा रहा है ना चाय का बगान ही दिख रहा है देखिए मुझे अभी पूरा बहुत अपसोस हो रहा है गाईस बारिस हो रहा है नहीं तो अभी ड्रोन उडाता मैं यहां पर दिख तरफ पूरा चाहे का बगान है, अभी बारिस स्टार्ट हो गया, यार, किसमत खराफ है, गाइस, देखो, बारिस को अभी भी होना था, यहां पे, अभी थोड़े दिर पहले बारिस बंद हुआ था, बारिस नहीं हो रहा था, तो मैं सोच रहा था, कि यहां का सोट अच्छी मतलो बारिस रुख चाएगा तो आप उड़ा लेना तो देखते हैं आगे होगा तो उड़ाएंगे ठीक है देखिए गाइस जहां तक नजर जाता है पुरा जहां तक आप देखो जहां तक पुरा नजर जाता है हर तरफ यहां पे चाय बगाना चाय की खेती हुआ है बहुत खुबसूरत लग रहा है गाईस मेरे पास सब्द नहीं है इस खुबसूरती को बया करने के लिए अगर आप इस खुबसूरती का मज़ा उठाना चाहते हो तो आप यहां पर एक बार आओ और घुम के जाओ बहुत अच्छा फील होगा लाइब टाइम एक्सपरियंस रहेगा होगा अपका पूरा अमर घर याद रखेंगे आप इस जगह को इस और उस मुमेंट को जब यहां पर आएगे आप देखिए गए गागा जहां तक दिख रहा है जहां तक मेरा नजर जा रहा है पूरा चाय ही चाय बहुत खेती होता है यहां पर चायगा मैं घर जाते डाइम तो यहां का चाय इस डेपुनेटी लूँगा याइस देखिए यार मस्त है अभी बारिस हो रहा है लेकिन हम लोग यहां पर रुके हो है यह घर जैसा है कुछ तो देखिए यहां पर चाय का वगान और हम लोग रुके यहां पर तो बारिस थोड़ा कम जाएगा तो ड्रोन उड़ाएंगे यहां पर नहीं तो क्या करेंगे यार आप बस इसी सौट से काम चला लेना ओके तो दोस्तों अभी एक जगह पर रुके हुए है यहां पर जो भ्यू आ रहा है मस्ट भ्यू आ रहा है भ्यू पैन बोल रहे हैं इसे यहां से कुछ जानवर दिखाई दे रहे हैं तो मैं आपको दिखाता हूँ आप देखिए जो स्क्रीन में इतना तो जूम नहीं हो रहा है लेकिन देखिए वहां पर कुछ एनिमल्स हैं जैसे हिरन ऐसा है और रैनोस की तरह तो दिख रहे हैं मुझे क्या है मेरे को भी पता नहीं है एक्जेक्ली तो ऐसा कुछ सीन्स है गाईस और यहां पर टोरिस्ट लोग सब आए हुए है मैं आपको दिखा देता हूँ वहां से व्यूपॉइंट में आनंद ले रहे हैं और उनके पास बैनकुलर भी है जो कि हमारे पास नहीं है गाईस तो ऐसा कुछ है तो अबी आगे चलते हैं और भी देखनों को मिलेगा ऐसा बोल रहे हैं हमारे जो ड्रैवर है so गैस निकलते हैं यहां से so गैस हम लोग काजिरंगा पे पहुंच चुके हैं यहां पे पहुंचते पहुंचते चार बज गया गैस और अभी तो जो हो गया आपका काजिरंगा घुमने है पॉसिबल नहीं हो पाएगा इसलिए हमने यहां का होमस्टे में अपना रूम बुक करवा लिए हैं और कल जाएंगे काजिरंगा को बहुत बारिस हुआ इसलिए पहुंचते पहुंचते बहुत लेट हो गया गाइस और यह रहा हमारा टेक्सी और यह हो गया हमारा रूम स्टे जहां पर हम स्टे कर रहे हैं आज क्या वीडियो को ही पेयान करते हैं गई सुम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा अगर वीडियो अच्छा लग तो वीडियो को लाइक कर देना कुछ सुजाब तो कमेंट करके बाद